हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। मैं सुशील Dwivedi आज exercise 2.3 आप लोगों के लिए लेके आया हूं, जो कि बहुत छोटी सी और बहुत आसान है। ठीक है, आ, वैसे तो बच्चों इस टाइम मैं फेस टू फेस वीडियो शुरू कर दिया हूं वाइट बोर्ड पे, लेकिन फिर दो दिन का लॉकडाउन होने की वजह से फिर से पुराने तरीके से ही वीडियो आज आज का भी रहेगा, लेकिन आपको सब कुछ समझ में आएगा, ये पूरी जिम्मेदारी है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर वन देखिए, exercise 2.3। Find the remainder when x cube plus 3x square plus 1 is divided by x plus 1, x minus 1 by 2, x, x plus pi and 5 plus 2x। बच्चों कभी भी अगर आपको रिमाइंडर चाहिए तो बिल्कुल सीधी सी बात होता है कि आमतौर पर आप क्या करते हैं, डिवाइड कर देते हैं, रिमाइंडर पता चल जाता है। लेकिन यहाँ पे अभी हम डिवाइड नहीं करेंगे। Remainder theorem के बारे में बात हुई थी पिछले वीडियो में, हम उसी का यूज़ करके यहाँ पे रिमाइंडर फाइंड करेंगे, जो कि बहुत आसान है। ठीक है, ध्यान से देखिएगा। अब जैसे जो पॉलिनोमियल यहाँ पे दिया हुआ है बच्चों, आप इसको कुछ नेम दे देते हैं। Let p x is equal to, इसको क्या कह दिया हमने, पी एक्स। ठीक है, p x is equal to x cube plus three x square plus three x plus one. ठीक, अब हम पहले पार्ट की बात करेंगे। पहले पार्ट में क्या है बच्चों, x प्लस वन, यानी कि अगर x प्लस वन से इसको डिवाइड किया जाए तो रिमाइंडर क्या होगा। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, बहुत सिंपल है, आपको निश्चित रूप से अच्छे समझ में आ जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे when p x is divided by x plus one. ठीक है, जब हम x प्लस वन से पी एक्स को डिवाइड करेंगे तो x plus one is equal to क्या रखेंगे बच्चों, ज़ीरो। हर बार हर क्वेश्चन में यही करेंगे, ध्यान रखना। तो जब x plus one is equal to zero है तो x is equal to क्या आएगा, माइनस वन। हमें रिमाइंडर चाहिए, ठीक है, तो वो जो पी एक्स है वहाँ पे हम क्या करेंगे, p ऑफ माइनस वन निकालेंगे। अब जब p ऑफ माइनस वन का मतलब है कि उस पॉलिनोमियल में ये जो है ये आ, ये इस पे हम x के प्लेस पे माइनस वन रखेंगे। ठीक है, अब जो भी आएगा रिमाइंडर होगा। तो चलिए हम पूरे पॉलिनोमियल में x के प्लेस पे जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ माइनस वन रखेंगे। सबसे पहले x क्यूब है इस, और x के प्लेस पे जब हमने माइनस वन रखा यानी माइनस वन की power three plus three x square यानी three into minus one square plus three x यानी three into minus one plus वन। ठीक है, हमने क्या किया उस पॉलिनोमियल में जहाँ जहाँ x था वहाँ वहाँ माइनस वन रख दिया है। अब आप ज़रा ध्यान से देखो, माइनस वन की पावर थ्री है, यानी minus one into minus one into minus one कितना आएगा, माइनस वन आएगा। प्लस यहाँ माइनस वन का स्क्वायर आप करोगे तो प्लस वन आएगा, थ्री इंटू वन थ्री, और ये three into minus one minus three, और लास्ट में क्या है प्लस वन, ये वन वन हो गया कैंसिल, सॉरी ये थ्री थ्री कैंसिल हो गया और ये वन वन भी कैंसिल हो गया, यानी ओवरऑल रिमाइंडर कितना आया, ज़ीरो आया। इसका मतलब है बच्चों कि पी एक्स को जब हम x प्लस वन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। ठीक है, तो चलिए इसी तरह सेकंड पार्ट चेक करते हैं। सेकंड पार्ट में हमें पूछा है कि अगर हम x minus one by two से डिवाइड करें तब क्या रिमाइंडर होगा। तो फिर से वही लिखेंगे, when p x is divided by x minus one by two, तो इसकी इक्वल में क्या करते हैं हम, ज़ीरो रख देते हैं ऐसे। ठीक है, अब माइनस वन बाई टू है तो उधर जाएगा तो कितना हो जाएगा, प्लस वन बाई टू हो जाएगा, यानी x के प्लेस पे इस बार क्या रखना है, वन बाई टू। कहाँ रखना है, उसी पॉलिनोमियल में जो पी एक्स था, यानी इस बार हम रखेंगे पी वन बाई टू, और जहाँ जहाँ एक्स होगा वहाँ वहाँ हम वन बाई टू रखेंगे। जैसे सबसे पहले एक्स क्यूब था, यानी कि वन बाई टू की पावर थ्री, कहाँ एक्स क्यूब था, अरे उसी पॉलिनोमियल में जो क्वेश्चन में गिवन है। ठीक है, फिर थ्री एक्स स्क्वायर यानी three into one by two square, फिर क्या था थ्री एक्स यानी three into one by two plus one. ठीक है, चलिए इसी को ज़रा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। रिमाइंडर हमारा क्या होगा पता चल जाएगा। ये वन बाई टू की पावर थ्री है, मतलब क्या one by two into one by two into one by two, ऐसे ही तो करते हैं। और जब भी किसी फ्रैक्शन का मल्टीप्लाई करते हैं तो जो अपर पार्ट यानी न्यूमरेटर है उसका आपस में मल्टीप्लाई करेंगे और जो डिनोमिनेटर है उसका डिनोमिनेटर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है ना, तो इसका मतलब कितना आएगा, वन बाई टू की power three, one by eight आएगा, प्लस थ्री इंटू ये वन बाई टू का स्क्वायर बिल्कुल उसी तरह करोगे तो वन बाई फोर, और यहाँ कितना three by two plus one. ठीक है, अब आप क्या करोगे, पूरे में आप ले सकते हैं एलसीएम, टू फोर एट का एलसीएम कितना आएगा, एट ही आएगा ना, तो एट है यहाँ पे और यहाँ भी वन टाइम जाएगा इसलिए ये वन। अब फोर टू ज़ार एट, सो टू का थ्री में मल्टीप्लाई सिक्स हो गया, और टू से टू फोर ज़ार एट होता है ना, तो ऊपर वाले में फोर का मल्टीप्लाई यानी कि ट्वेल्व हो जाएगा, और वन के नीचे कुछ नहीं तो वन तो है ही है, इसलिए एट का मल्टीप्लाई हो जाएगा। इन सभी को हम जोड़ देंगे। ठीक है, तो six plus one seven and seven plus twelve नाइनटीन और नाइनटीन और एट, ट्वेंटी सेवन बाई एट, यही और हमारा हो गया रिमाइंडर, है ना। बिल्कुल आसान। आपको क्या करना है बच्चों, अच्छे से समझ लें। वो जो पॉलिनोमियल दिया हुआ है हम जिससे डिवाइड करते हैं उसके इक्वल में ज़ीरो रखते हैं और फिर जो x की वैल्यू आती है उस पूरे पॉलिनोमियल में रख देते हैं, अपने आप पता चल जाता है, ठीक है ना। तो चलिए इसी तरह बिल्कुल इसका हम थर्ड पार्ट देख लेते हैं। थर्ड पार्ट में क्या है बच्चों, थर्ड पार्ट में केवल x है, तो जब x से डिवाइड करोगे तो इस बार क्या करोगे, x की इक्वल में ज़ीरो रख दोगे, ठीक है भाई। हर बार तो हमने यही किया है, जिससे भी डिवाइड करते हैं उसी के इक्वल में ज़ीरो रख दिया है, इस बार भी यही कर रहे हैं, ठीक है। तो जब x is equal to zero हमने रखा है तो इस बार यानी कि p ऑफ ज़ीरो निकालेंगे। सबसे पहले क्या था, x क्यूब यानी zero to power three plus three x square यानी three into zero square plus three x यानी three into zero plus one. अब ज़ीरो की कितनी भी पावर हो ज़ीरो ही आएगा, और ये भी ज़ीरो और ये भी ज़ीरो, लास्ट में कितना आया, वन आया। अब हमारे पास क्या बचा, वन, यानी कि रिमाइंडर कितना है बच्चों, वन है, ठीक है। तो इसमें कुल फाइव पार्ट हैं। चलिए एक पार्ट और आपको फोर्थ वाला भी मैं बता देता हूँ। फोर्थ पार्ट में आप किससे डिवाइड कर रहे हो, फोर्थ पार्ट में डिवाइड कर रहे हो x प्लस पाई से, यानी x is equal to इस बार माइनस पाई हो जाएगा। भाई जब x plus pi is equal to zero रखोगे तो ये पाई उधर जाएगा तो माइनस पाई हो जाएगा। तो इस बार रिमाइंडर फाइंड करने के लिए p ऑफ माइनस पाई हम निकालेंगे। इसका मतलब जहाँ जहाँ x होगा वहाँ वहाँ हम माइनस पाई रखेंगे। तो x क्यूब यानी माइनस पाई की power three plus three x square यानी three into minus pi square plus three x है यानी three into minus pi plus one, ठीक है। अब आप इसको ज़रा सिंप्लीफाई करिए तो माइनस पाई की पावर थ्री करेंगे, minus pi cube plus three pi square minus three into pi किया तो minus three pi plus one, ये यही आपका रिमाइंडर हो गया। अब कोई नंबर तो है नहीं कि इसको हम जोड़ के रख दें, पाई एक कांस्टेंट होता है जो, या वैसे भी यहाँ अलग अलग पावर है इसलिए इसको यहीं पे हम छोड़ देंगे, ठीक है। तो बच्चों फिफ्थ पार्ट इसका आप लोग खुद से करके देखिएगा, बिल्कुल इसी तरह से हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा फाइंड द रिमाइंडर।
When x cube minus x square plus six x minus a is divided by x minus a. तो आपने देखा क्वेश्चन नंबर वन में भी तो आप यही कर रहे थे ना, डिवाइड करके रिमाइंडर बता रहे थे। यहाँ पर भी आप क्या करोगे, let p x is equal to x cube minus a x square plus six x minus a, ठीक है। तो वही है ये, ये पी एक्स क्या है, किसी पॉलिनोमियल को हम नेम दे देते हैं, ठीक है। अब फिर से वही लिखेंगे, when p x is divided by x minus a। अब हम x minus ए से जब डिवाइड कर रहे हैं तो x minus a is equal to zero, यानी x is equal to क्या हो जाएगा, a हो जाएगा। तो इस बार हमें रिमाइंडर फाइंड करने के लिए क्या करना होगा, p of a find करना होगा, ठीक है। अब जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ हम a रख देंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसा कि पहले क्वेश्चन में किया था। x cube यानी कि a cube minus plus नहीं है, this is minus, minus a x square यानी a into a square plus six x यानी six into a minus a. अब क्या है हमारे पास, ए क्यूब माइनस, बच्चों ये ए स्क्वायर हो जाएगा और ये ए, ए एक ए, ये है एक पावर इसकी, यानी कि जब जोड़ोगे तो ये भी क्या हो जाएगा, ए क्यूब हो जाएगा। फिर इधर क्या बचा, सिक्स ए माइनस ए, ये तो कैंसिल हो गया क्योंकि प्लस माइनस में है, सिक्स ए माइनस ए कितना होता है, फाइव ए, यही हमारा रिमाइंडर हो गया। क्लियर हो गया ना, कोई दिक्कत तो नहीं। तो चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। थ्री में क्या है, check whether seven plus three x is a factor of three x cube plus seven x. Question बहुत आसान है। सबसे पहले आप अपना क्वेश्चन समझ लें। क्वेश्चन में कह रहा है कि आप जांच कीजिए, चेक करिए कि जो दूसरा पॉलिनोमियल है उसका ये पहला वाला क्या फैक्टर है। बच्चों फैक्टर होने का मतलब ही, ही होता है अगर रिमाइंड उससे हम डिवाइड करते हैं, मान लो एक पॉलिनोमियल पी एक्स है और दूसरा क्यू एक्स है। अब अगर मैं एक पॉलिनोमियल को दूसरे से डिवाइड करता हूँ और रिमाइंडर ज़ीरो आ गया है, तब तो कहेंगे हम उसको कि वो फैक्टर है, और रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आता तो फैक्टर नहीं है। तो यहाँ आप क्या करो, यहाँ भी क्या करो, let p x is equal to three x cube plus seven x, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, पॉलिनोमियल हो गया। और हमें चेक करना है सेवन प्लस थ्री एक्स को, तो यहाँ पे लिखेंगे when seven plus three x divides P x. जब seven plus three x P x को डिवाइड करेगा तो क्या हो जाएगा, seven plus three x is equal to zero होगा, और ये जो सेवन है उधर जा कर के माइनस सेवन हो जाएगा। So x is equal to minus seven by three. ठीक, अब इसी एक्स की वैल्यू के लिए हमें रिमाइंडर फाइंड करना है पी एक्स में, यानी कि हम क्या निकालेंगे, P of minus seven by three. अगर रिमाइंडर ज़ीरो आ गया तब तो फैक्टर है, और अगर ज़ीरो नहीं आया तो फिर फैक्टर नहीं है। कहाँ रखेंगे, उसी पी एक्स में। क्या था, थ्री, थ्री एक्स क्यूब, यानी three into x cube, x के प्लेस पे क्या है, माइनस सेवन बाई थ्री है, पावर थ्री लगा दिया, प्लस सेवन एक्स यानी seven into minus seven by three. ठीक है, चलो ज़रा इसे सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू, बच्चों जो सेवन बाई थ्री है पावर थ्री लगी, इसको थ्री टाइम आप मल्टीप्लाई करोगे, seven into seven into seven. ठीक है, तो क्या आएगा, थ्री फोर थ्री आएगा। आप मल्टीप्लाई करके चेक कर लेना। और three into three into three कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन आएगा। माइनस भी लगा है सो ये माइनस में आएगा, और यहाँ भी प्लस माइनस माइनस, और ये फोर्टी नाइन अपॉन थ्री। ठीक है, यहाँ थ्री से ये कैंसिल हो गया। अब जब कैंसिल हो गया तो क्या बचा, minus three four three by nine minus forty nine upon three. ठीक है, अब अगर हम एलसीएम लेते हैं तो नाइन और थ्री का एलसीएम कितना होगा, नाइन ही तो है। So this is minus three four three minus three three are nine, यानी थ्री से मल्टीप्लाई ऊपर हो जाएगा, three nine are twenty seven and three four are twelve plus two four, यानी फोर्टी फोर्टीन हो गया। अब दोनों माइनस में है तो ये ऐड हो जाएगा, minus four ninety by nine. ठीक है, तो मैंने क्या कहा था, अगर रिमाइंडर ज़ीरो आएगा तभी ये factor is not equal to zero. अगर रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया तो ये फैक्टर नहीं हो सकता। तो यहाँ पे लिखेंगे so since remainder is not zero, so seven plus three x is not factor of P x. ठीक है, रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया इसलिए three x cube plus seven x का seven plus three x factor नहीं है। ठीक है, तो बच्चों आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले एक्सरसाइज के साथ। Thank you.